मिला जहन आज के वीडियोमें मतनां कि ख्यति कैसे की जाती है तो दोस्तों तो के ख्यति करने के लिए से फ़हले लत्ती हूता है यानिया बुड़ा कंड़ी कद तो छिंए घ्ला फोध के न iç तो फयासे है देखेंगे और उसके बाद कुरली के लट्टी वह तो उसमें से थोड़ा थोड़ा इसमें मतलब उसका पौधा निकलेगा जैसा कि आप देख रहे हैं इस वीडियो में आपको अध्य जो है यह बुढ़ा खूरली का लट्टी है इसको हमने मिठी में डाल दिया है और इसको मिठी में डालनेके बाद यह में एक से छोटा छोटा पॉंधा देखनों को मिलता है जैसे यहां से एक पॉंधा निकला हुआ है यहीं पॉंधा बड़ा हो करके इसमें खोड़ली लगेगा और इस पॉंधे को बड़ा होने में लभग देर से दो मेना लग जाएगा और इस पॉंधे को सहारा मिले इसलिए हमने यह एस्टिक गार पॉंधा जल्द ही विकास करता है और देखिए पॉंधा जैसे बड़ा होगा है यह अपने स्टिक के सहारा लग लेते हुए आगे की वरबाद रहा है इसमें भी और कुछ ही दिनों में फूल देखने को मिल जाएगा पॉरली का जो फसल होता है वह काफी बेहद ही मुनाफ सब्सक्राइब होता है इस कीख्यति आप कर सकते काफी अच्छे पाइमाने पर पैसा को कमा सकते हैं पूरली का जो भूजिया होता है वह काफी बहुत सौकिन दार होता है कि जब दोस्तों इसमें फूल लग जाएगा और फूल से फल लगने के लिए हम एक असर नाम का दवा आता है कि इतना सक दवा जो की बतिया पालने का काम करता है वह असर नाम का दवा को हम का छिरकाओं करेंगे ताकि कि बत्या ज्यादा से ज्यादा हो सके और हमें काफी अच्छी मात्रा में मुनाफा हो उचित रूम पे उचित रेट पे हमें ज्यादा से ज्यादा मात्रा में मुनाफा हो देखिए इस यहां पे पुड़ी मत खेत में कुरली के ही खेत की कई है और देख सकता है सभी जगह पे एस्टिक डाला हुआ है ताकि पॉंध्य को सहारा मिल सके पॉंध्य का जो लती है हुआ इधर उधर न भटके आप देख रहे हैं कितने बेहतरीन तरीकी से किसान भाईयों ने अपने खेत में लगाया हुआ है और यह लती जब बड़ा हो जाएगा यानि यहां तक जब आ जाएगा यह लती यहां तक जब आ जाएगा तब इसमें बंबू मतलबांस की सहयता से मचान डाल दिया जाएगा और मचान के उपर कुरली का लती रहेगा और उस पर कुरली का फल जाता है तो इसमें तोरने में काफी सहयता मिलती है देखिए जैसा कि देखिए यहां पर जो है कुरली का लत्ती यहां तक हो गया है यानि कुछ ही दिनों के बाद इस खेट में मचान देने का सही वक्त आ जाएगा और हम वह भी आपको दिखाएंगे कि कैसे क्या मचान दिया सब्सक्राइब करें तो चैनल को कर लिए सब्सक्राइब साथ ही बने घंटे का निसान